शामन माश में भोले की भक्ती में इतने मगन हो चुके हैं लोग की कोरोना की पहली और दूसरी लहर को भूल चुके हैं और जिस प्रकार से लोग लापरवाही बरत रहे हैं इसका खामियाजा जिलेवासियों को जल्धी देखने को मिलेगा शासन भी मौन हो चुका है जिससे कानून का पहड़ा अब लोगों को नहीं पढ़ाया जा रहा है साथ ही आपको बताते चलें कि जिस प्रकार से मद्द प्रदेश में तीसरी लहर का दस्तक प्रारंब हो चुका है कहीं ऐसा ना हो कि जिले में इसका असर देखने को मिले परन्तु जिम्मेदार जिससे मुह मोडते नजर आ रहे हैं अभी तो कई धार्मिक तेवहार बाकी हैं इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि आने वाले समय में जिस प्रकार से भीड एकत्रित होगी क्या सिर्फ महच दिखाने के लिए प्रसासन पर चार प्रसार कर रहा है बड़ा सवाल खड़ा हो रहा है जो नजारा हम आपको दिखा रहे हैं ये शिवमंदिर जिला इस्थित का है जहां प्रसासन ने विवस्था तो की है परन्तु किसी को नियम का पाठ नहीं पढ़ाया जा रहा है हाँ सडक पर अवस्य नियम का पाठ पढ़ाया जा रहा है अगर कोई ब्यक्ति वाहन चलाते वक्त हिलमेट या विना फेसमाक्स लगाए घूमता नजर आता है तो चलाने कारवाई अवस्य हो जाती है क्या जिला प्रसासन को यह जानकारी नहीं है इस समय मंदिरों में क्या हाल है अगर प्रसासन ने कोई ठोस कदम नहीं उठाया तो नतीजा सब के सामने होगा पोल खोल पोश्ट के लिए सिहावल से राजबहुर केवट की रिपोर्ट धोदी वैरान सिग्रोली मधप्रदीश पोटे नमबर 9425-177049-9798859215